मैं हूँ इंजिनियर योगेंद्र प्रस्टार दियादो मैं दिहार के रहने वाला हूँ लेकिन हमाड़ी पढ़ाय लिखाई यूपी के एलावाद इन्विस्टी में गुई फिर हम दिल्ली सेम टेक किया और सरकारी नौपरे में लेट थो गए मैं रिटायर हुआ उस समय मैं जिप्ती कमिशनर के पोस्ट पे था एक टेक्नोक्राइट होते हुए भी जिप्ती कमिशनर का पोस्ट मिला यह बहुत बढ़ी चीज थी रिटायर्मेंट के बाद मैं अपने गाओं चला गया गाओं में जैसे होता है कि खेती वारी मैं हाथ में गलॉप्स लगा करके और खेती वेती करता रहता था एक एक तिन हठाथ में रहा एक एमेल आया और एक फोन कॉल आया वेच्टियम से एक इनाराई ने जो शाजा आप और यूपी के रहने वाले हैं उन्होंने मुझे फोन किया कि आप दिली आ सकते हैं या बॉम्बे आ सकते हैं मैंने कुबूल कर लिया उस बीटिंग में उन् जुनून भर दिया हिंदुस्तानी यूपकों के ऊपर वैसे खुद वह हिंदुस्तानी हैं एनाराई हैं लेकिन उनके मन में क्या पैदा हुआ कि भारत में आकर 20-25 साल से वह बेजिये में रह रह रहे हैं इसके बाद सो भारत ने इतना आक्रिष्ट किया यहां के प्रस्ट उन्हाने कहा कि एक नई पार्टी बननी चीदिये ऐसी पार्टी जो राजनितिक विकल्प दे सके और उस पार्टी का नाम रखा गया भारतिय राजनितिक विकल्प पार्टी हिंदुस्तान की 400 यूगों में देश के कोने कोने से केरला, तमिलालो, अंधरा प्रदेश, यू पिहार, उन्हों ने कंप्यूटर के जरीए सबों से संपर्क साथ रखा था, और सबों से ये पूछ रखा था कि क्या आप करेक्शन के खिलाफ लड़ाई लड़ने को तयार हैं, 400 यूगों ने जब हां कह दिया था, तब ये मीटिंग भी थी, मुझे इस पार्टी का राश्चेर देक्ष बनाया गया, मुझे ये जिम्मेदारी दी गए, कि आप पार्टी का सभिदान बनाईए, और हिजिंडा बनाईए, कि हमारी क्या नेती होनी चीए, हमने आपने देखा होगा कि देश में अभी जो पार्टियां हैं, कॉंग्रेस मुझे पार्टियां बीजे पी हो, समाजबादी पार्टियां हो, रास्टी जनतादल हो या डी एमके हो, बीजे टी हो, ये सारी पार्टियां बिल्कुल पुराने धरे पे चल रही हैं, हमने देश को एक नई दिशाथ देनी की कोशिच की, अपने जेणर के माद़म से, अभी पार्लियमेंट की स्थिती है उसके अनुसास से हमारे समाज में परिवर्तन मांगता है और इसके बारे में थोड़का आपको बता दो कि इस परिवर्तन पे कईों उने काफी कुछ चढ़ा उतराओ प्रशन किये थे मैंने उनसे बताया उन्होंने पूछा हमसे कि आप इस देश को रास्टपती प्रणाली मैं रास्टपती शाषन की बात नहीं कर रहा हूं मैं रास्टपती प्रणाली की बात कर रहा हूं वी देशों में आपने दोना होगा ति अमेरिका प्रांस जेल्मनी ऐसे ऐसे देशों म राजपती प्रणाली है मैंने लोगों को समझा है कि अभी जो सरकार है दिल्ली की वह बहुत ही कंदोल सरकार है क्यों कंदोल है क्योंकि छेत्रिय पार्टियां उफान पे हैं नहीं सब के सब हूपर आ रहे हैं कोई पंदर से 20 हो गया 20 से तीस हो गया इस तरह से यह पार्टियां और यह कुछ सिल्सला है यह आने वाली बीस-तीस साल में बंद होने वाला नहीं है इसका मुख़र यह होगा कि हमारा केंदर साथार बहुत ही कमजोर होगा और किसे भी देश के लिए कमजोर केंदर का होना बहुत ही नुखसान दे होता है उस देश की प्रगत्ती उसका जिसको सबखा कहते हैं या कहिए उसकी प्रेस्टीज या उसका माप दर्ण जाता है दुनिया के लोग हे दृष्टी से देखने लगते हैं यहां की सरकार और इस से रहा है लेकिन अगर आप राश्ट्पती प्रणाली से एक राश्ट्पती का चुनाव करते हैं हम अमेरिका को नहीं फॉलो करेंगे अमेरिका फ्रांस को दिमानेंगे क्योंकि उनमें भी प्ला इंडाइक एलेक्शन होते हैं हमने प्रस्तावेश्ट किया कि हमारी राश्ट्पती प्रणाली में जो हमारा राश्ट्पती होगा वो डायरेक्ट वोट से पूरे हिंदोर्स्तान के लोग वोट करेंगे और उससे हमारा चुना जाएगा अब इससे तेकिए इससे पायर ही कितने हैं जब देश अभी हमारे जो पार्लिमेंट्री सिस्टम है एक राश्ट्पती होता है एक प्रधान मंत्री होता है उसके बाद दो हमारे हाउसेज हैं राजी सभा है लोग सभा है अगर हमने राश्ट्पती प्रणाली से एक राश्ट्पती का चुनाव प्रस्तावित कर दिया और यहां की जन्ता ने इसको approval दिया इसको मानेता दी तो इसे देखे किते पायदे होगे एक ही राश्पती होगा प्रधान मंत्र की कोई जुरूरत नहीं है अगर आप चाहे तो राज्य सभा की कोई जुरूरत नहीं है अभी जो राज्य सभा के सिर्थी है अच्चे लोग नहीं गुत रहे हैं पैसे के बब के लोग गुत रहे हैं तो राश्पती प्रणाली में एक और फायदा जो सबसे जबदर्थ है कि राश्पती बिलकुल मुक्त होगा कि किसी इनिवर्स्टिटी से किसी प्रफेसर को मंतरी बनाए किसी ओर्पुरेट बॉड़ी से किसी को बुलाकर मंतरी बनाए पॉलिटिश्यन के बीच से भी एक अच्छे पॉलिटिश्यन को वो चुन सकता है यानि कि पूरा हिंदोस्तान उसके लिए खुला रहेगा जहां से भी वो चाहे अपने मंतरी परश्यन में लोगों को शामिल कर सकता है और जब तक उसका काजिकाल है तब तक तो उस पद पे कैबनेट मंतरी कहिए या जो कुछ भी कहिए उसका नाम करन तो सहुलियत के हिसाब से किया जा सकता है जब इसका काजिकाल राष्टपती का खतम होगा तो यह जितने लोग हैं इनके कैबनेट में सबके सब अपने जगह पे वापस चले जाएगे प्रफेसर अपने इनुवरिसिटी में चला जाएगा कोई कॉर्परेटर जाएगा कोई समाज सेवी है वो अपनी समाज सेवा में लिप्थ हो जाएगा इसे फ्रस्ताशार से मुक्ती मिलने में बहुत ही सोहलियत होगी आज देता लोग फ्रस्ताशारी क्यों हो है इसलिए कि वो सोचते हैं कि पांच साल तक हमारी ये नौकरी है, यहने किसी गुदान मंत्रे ने हमें कैबिनेट में रखा है सिर्फ पांच साल पे भी हैं, इसलिए पांच साल में वो लूट खसोट मचा कर जितना इकठा कर सकता है वो करने की कोशिश करता है, लेकिन रास्प लुट देंके जाते ही हम अपने इन्वर्सिटी में चले जाएंगे, अपने अपनी जगहों पे चले जाएंगे, तो यह सबसे बढ़ पाहता है, इसके साथ एससाथ हमने राज्यों के स्वायगतता की कभी प्रश्ताविविश प्लस्ताविड किया अ, राज्य में अभी ग कोई जुब्वत नहीं है लेजिस्टियुटिव एसमपी में जो इतने पैसे कोई जुब्वत नहीं है आज आज आप देखते हैं आए दीन अखवारों में ये चापता है कि कि राज्य की सरकारें केंद्र सरकार को दोशी ठहराती है कि रोड कंस्ट्रक्शन के लिए पैसा नहीं मिल रहा है पानी के लिए पैसा नहीं मिल रहा है उस्पतालों के लिए पैसा नहीं ये खींचतान खतम हो जाएगा अगर आप राज्यों को स्वायत प्रता देते हैं के लिए एक ही शिक्षानिती जो बनेगी वो केंद्र के मातहद होगा, अर्थिक केंद्र के मातहद होगा, डिफेंस जो ये सारी चीज़ें केंद्र के मातहद होगा, बाके चीज़ें राजी अपने सौतंत्र होंगे, और उनको उनकी खीषतां जो केंद्र से है, और जनता को गोमराह करते हैं, जब एलेक्शन आता है, तो जनता को कहते हैं, हमें तो अबसा नहीं परिया केंद्री, इसमें हम आपकों की सिवा नहीं कर पाए, ये सब शमेला ख़ता है, दूसरी शीज, ते तीसरी शीज जो हमने प्रस्तावित किया है, सामाजिक सुरक्षा, सामाजिक सुरक्षा के नाम पर आज आपने सुना होगा, देखा होगा गाओं में, अगर आप आप लोगों का गाओं से सम्मझ है, कि बिद्धा पेंशन के नाम पर 200 और 300 और 400 रुपे जिए जाते हैं, 400 तो शायद ही हमने, हमने नहीं सुना है, 300 तक सुना है हमने, अब इसमे स्टेक होल्डर, जिसको आप दे रहे हैं, उसको कितना पहुंचता है, किसी को 200 रुपे का बिद्धा पेंशन मिल रहा है, तो उसमें बीच बीच और ये का भी तो कुछ कमिशन बनता है, कुछ पंचायत लेवल पे जो अलिकारी हैं, वो भी उसमें कुछ खाते हैं, याने जिस आदमी को बिद्धा पेंशन मिल रहा है, उसे 200 के जिकरते, सवा सवा या 1500 के मिलते हैं, तो ये आलम है बिद्धा पेंशन का, हमने प्रस्तावित किया है, अगर हमारी सरकार बनती है, अगर लोगों के दिल में ऐसा होता है, कि नहीं देशते व्रस्ताशार खतम करना है तो हम खेती हर मजदूरों, सबकों पे जो काम करते हैं मजदूर, या किसी भी तरह कि मजदूर करते हैं, मैं किसानों कर रहा हूँ, मैं मजदूरों की बात कर रहा हूँ, इन सबों को जैसे सरकारी मुलाजिमों को पेंशन मिलता है, मैं इनको पेंशन देने का प्रस्ताव कि हमारी सरकार इनको पेंशन देंगी, अब दीखिए, विदेशों में क्या होता है, वहां पे सिकुरिटी नमबर दिया जाता है, हमारे हाँ आर्फार कार्ड को इस्तमाल किया जा सकता है, कोई जो सरकारी कर्मचारी है, उसके जितना तो आप उसे पेंशन दे नहीं सकते, उसके शिक्षा, उसका सामाजी कि सर, उसने कितना जैसे सरकारी कर्मचारी का कुछ पैसा कटता है, सरकार काटती है, तो उसके आर्फार पे इनका भी पैसा कुछ कटेगा, जैसे मान लिए किस कि दो दूसर उर्पे की दिहारी है तो जब यह सामाज़ीयों में समानता होगी एक जैसी डिग्री होगी ऐसा नहीं कि कोई इन्विस्टी उसे स्विकार नहीं कर रहा हो क्योंकि सबका स्टैंडर्ड एक ही होगा साथ ही साथ अभी हम लों के साथ एक और दिक्त है कि विदेश की पट्री पे आ गया उसमें उससे हमारे महाविद्यालियाओं के के सनातकों का किमानता बढ़ जाएगी विदेशों में तो यह सब चीजे इस देश को लई दिशा की और अगरसर चप्ते आप पड़ी चीज चुनाबों में जो चुनाब आने वाले में में मेंके सबसे मु अन्य हजारे जी के पच्चिनों पे चल कर हम राजनीती करना चाहते हैं हम यह चाहते हैं की राजनीती पुरानी राजनीती से लोग निजात पाएं और नहीं राजनीती करें जो अना हजारे ने कहा था कि गांधी जी का सपना था गांवना, उन्होंने सपना देखा था कि गांव से सरकार चलेगी, तो मैं भी इसके बाक्ष्न नहीं हूँ, सरकार पंचायद से ही शुरूर होने चीए, उनकी समस्या क्या है, उसका निदान क्या है, समस्या और निदान वो खुद बटाएंगे, और वहीं से हमारी शुरूरात हो लिए, पार्लियमेंटरी सिस्टम में मैं बदलाव राना चाहता हूँ, यह सबसे बड़ी चीज़ है, आप कहेंगे कि जब आपका एलेक्षिन कमिशन अफ इंडिया के नियमों के अंसार मुझे भारत के संविधा में आस्ता रखनी है, उसे में बदलाव करने की इजाज़त नहीं है, तो हम अभी जो एलेक्षिन लड़ेंगे, वो हम इसी संविधान के हसाब से लड़ेंगे, लेकिन अगर हमें पध्धती में कोई बदलाव लाना है, तो एमेंडमेंट्स होंगे, जिस तरह से बहुत सार सेक्रोष एमेंडमेंट्स हो चुचे हैं जूरुत के हिसाब से, तो ये एमेंडमेंट्स होंगे, हम दिशा को राजपती प्रणाली के मांकें से एक नहीं प्यश्रा देड़ा चाहते हैं, जिसे योवाते हैं तूरी, किसी में राजनीती जफ़क्ती, किसी में युगाउंक से लेकर पक्चास साल के उन्द तक के लोगों को हमने युबा करार दिया है और इसका कार्ण cet पक्चास साल की उन्द तक लोग लोगों में काम करने रहती है उसके प्वाद थोड़ा ग्राफ प्रतिशत पोस्ट या पार्लेमेंट की सीट या एसेब्ली की सीट यूगों के हाथ में होगी पचास प्रतिशत हमने महिलाओं की भागदारी रखी है आपने युवाओं पे सवाल किया है तो मैं आपको बताऊंगा कुछ दिन पहली मैं आमें और उस समय बराक अबामा वहां के राश्पती नहीं थे और वहां के टीवी चैनल को मैं हमेशा देखा करता था उनका जो एंकर तो हो कहता था कि 54% आफ दे अमेरिकल यूथ यूथ दियार गूइंग तो फेवर बराक अबामा एन वी होग ही विल बी सक्सेस्ट जब उनका एल एंकर का सुना तो नहीं यहीं कहा था कि हमने फोर्कास्ट दिया था न कि 54% यूवाओं का सपूप मिला बराक अबामा को और सफेद लोगों के देश में एक काला आदमी राश्पती बन गया आप सोचें जब राम लिला मैदान में आंदूर इंचर रहा था श्री अन्ना जारे का 85% यूवाओं ने वादा किया था कि हम आप के साथ हैं आप खुद सोचें जब 54% सतर परिवतन कर सकता है तो 75% क्या करेगा तो यूवाओं की भाज़दारी बहुत दूरी है जब तक यूवाओं उनपर नहीं आएंगे तब तक इस देश का कल्यान नहीं होगा हमारे जेसे उम्र दराज लोगों को राज़नेती से सन्यास लेना चीए यूवाओं को वक्त देना चीए वो नई भाव ना आएंगे वो गल्ती करेंगे वो सिखेंगे एकावत है शहर सिखाय कोतवा यहीं बात होगी एक गल्ती करेंगे दूसरी करेंगे फिर सुद्रेंग कितनी सीटव ऐपर उमीदवार उतार hice तारा कितना उमीदवार के उमानदार ही कहता है। परके में उसको किस तरह से टिकट धिया जाए." सबसे पहली चीज चीज crops then यह कि हम इमानदार लोगों को बढ़ोरेंगे. ऐसे लोग जो भरस्टाचार के तरफ जिनका जुकाओ है हम ऐसे लोगों को टिकटनी देंगे सबसे पहली हम एलेक्शन में उतरना चाहते हैं दिल्ली के एसेमली एलेक्शन में और इसमें 73 सीट है अभी तो शायद बढ़ करके 75 हो गया है ज्यादा से ज्यादा हम मुमिद्वाय खड़े करने की कोशिश करेंगे और हम देखेंगे कि युगाओं में हमारी पार्टी के प्रति हमारी हमारे परस्तागित वीजन के प्रति एजेंड़ा पॉइंट्स के प्रति कितना चुपाओ है आपको ना तो टिकट देंगा अन्ना जी कि वो सबसे बड़े साही होगे रहे तर्विन के जिए और उनकी पार्टी आई आम आदमी पार्टी तो उस पार्टी को और आपकी पार्टी में क्या अंतर है अभी तो यह कहिना बड़ा मुश्क्किली है कि हमारे एजेंड record को हमारे विजन को उन्हों wurde नहीं नहीं देखा है उनके विजन को ने देखा तो बहुत ज़्यादा अंतर नहीं लगता है लेकिन शायद उन्होंने राश्रपतिय प्रणली को प्रस्तावितिंग किया है है बेसिक कोफिंट अच्छा इसमें